नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Shikha, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel होमोएओ Boon में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बहुत ही कॉमन टॉपिक के ऊपर बात करेंगे जिसका नाम है वज़न ना बढ़ना। इस प्रॉब्लम से बहुत सारे लोग परेशान रहते हैं, चाहे वो बच्चे हो या फिर बड़े हों। बट आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे कारणों के बारे में बताऊंगी जिनसे आप ये पता लगा पाएंगे कि आपका वज़न क्यों नहीं बढ़ता है। वज़न बढ़ाने के लिए बहुत से लोग तरह-तरह के सप्लीमेंट्स का यूज़ करते हैं और बहुत सारी चीज़ों का यूज़ करते हैं, बट फिर भी उनका वज़न नहीं बढ़ता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन्स के बारे में भी बताऊंगी जो पूरी तरह से सेफ़ है और इन मेडिसिन्स को कोई भी ले सकता है, चाहे वो बच्चे हो या फिर बड़े हों। फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को कृपया सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम पर मिलते रहें। मैं आपके लिए ऐसे ही हेल्थ से रिलेटेड बहुत से वीडियोस लाती रहती हूँ। फ्रेंड्स, होम्योपैथिक मेडिसिन के साथ ही साथ मैं आपको कुछ ऐसे डाइट के टिप्स भी बताऊंगी जिससे आपका वज़न आसानी से बढ़ सकता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने आपको ओबेसिटी के ऊपर एक वीडियो दिया था जिसमें होम्योपैथिक मेडिसिन्स के साथ ही साथ मैंने ओबेसिटी के लिए डाइट चार्ट भी आपको प्रोवाइड कराया था। आप उस वीडियो में जाकर देख सकते हैं। मैं आपको उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो जो भी लोग ओबेसिटी से परेशान हैं तो वो मेरे इस वीडियो को ज़रूर देखें। इस वीडियो में उनके लिए होम्योपैथिक मेडिसिन्स के साथ ही साथ कुछ ऐसे डाइट के टिप्स भी बताए गए हैं जिनसे वो डेफिनेटली अपना वज़न बहुत आसानी से लूज़ कर पाएंगे। फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें जानना होगा कि underweight होता क्या है, हम वज़न न बढ़ना किसे कहते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर किसी भी पर्सन का वज़न उसकी हाइट और उसकी एज के अकॉर्डिंग कम है तो हम इसको underweight की कैटेगरी में रखते हैं। अगर आपका वेट कम है, अगर आपका वज़न कम है तो बहुत से लोगों में ये भी देखा गया है उनके कम वज़न के कारण उनकी इम्यूनिटी भी धीरे-धीरे कमज़ोर हो जाती है, कम हो जाती है। और जब इम्यूनिटी कम हो जाती है तो उनके शरीर में बहुत सारी बीमारियां होने लग जाती हैं, या फिर ऐसे लोग बहुत जल्दी जल्दी बीमार पड़ते हैं और ऐसे लोग अक्सर बीमार ही रहते हैं। और जब लोग अक्सर बीमार रहेंगे तो डेफिनेटली उनका वज़न नहीं बढ़ेगा, वो underweight ही रहेंगे। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से underweight होना और बीमार होना एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। सो फ्रेंड्स, जान लेते हैं अगर आप underweight हैं तो आपको क्या-क्या परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो सबसे पहले अगर आप पतले दुबले दिखते हैं तो आपकी पर्सनालिटी अच्छी नहीं लगती है, आप लो कॉन्फिडेंस फील करते हैं अपने अंदर, और आपको नए लोगों से मिलने में, अ, एक तरह से फोबिया होता है, आपको बहुत ज़्यादा अंदर से नर्वस फील होता है। तो इस तरह की चीज़ें देखने में आती हैं जो लोग underweight होते हैं। तो चलिए अब जानते हैं कि underweight होने के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात बताना चाहती हूँ कि underweight होने का या फिर बीमार होने का हमें सबसे पहले कारण जानना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप कारण जान लेते हैं तो आधी बीमारी आपकी ठीक हो जाती है। तो सबसे पहले हम जानते हैं underweight होने के क्या-क्या कारण होते हैं।
तो अगर आप underweight हैं तो बहुत से लोग इसमें से ऐसे भी होंगे जो तुरंत मार्केट से सप्लीमेंट ले लेते हैं, खा लेते हैं मसल बिल्ड के लिए या फिर अपने आप को अपनी बॉडी में फ़ैट गेन करने के लिए। बट ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि बहुत सारे केसेस में ये देखा गया है कि इस तरह के सप्लीमेंट्स का असर बहुत बुरा होता है बॉडी पर, बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट देखने को मिला है। तो चलिए, सबसे पहला कारण होता है underweight होने का प्रॉपर डाइट का ना होना। तो फ्रेंड्स, अगर आप अपनी डाइट को सीरियसली नहीं लेते हैं, अगर आप मान लीजिए सुबह से शाम तक अपने मन के हिसाब से खाते हैं, आपको भूख है लेकिन आप उस हिसाब से खाते नहीं हैं, तो ये एक बहुत बड़ा कारण होता है underweight होने का। अगर आपको मान लीजिए दो या तीन रोटी खानी है लेकिन आप आधी रोटी खा रहे हैं या एक रोटी खा रहे हैं, तो आपकी बॉडी में वो नरिशमेंट नहीं मिलेगा जिसके अकॉर्डिंग आपकी एज है और आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट है, तो वो डाइट आप अपनी बॉडी को नहीं दे रहे हैं, तो इस तरह से underweight आप होते रहेंगे। या फिर आप अपनी एज के हिसाब से बहुत ही कम खाना खाते हैं तो आप underweight हो सकते हैं। फ्रेंड्स, इसका दूसरा कारण होता है इंडाइजेशन। अगर आपका खाना ठीक से हजम नहीं होता है, आपका खाना ठीक से पचता नहीं है, आपके पेट में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, आपको कॉन्स्टिपेशन रहता है या फिर आपका आपको बहुत ज़्यादा गैस बनती है, आपको एसिड बनता है, आपके पेट में जलन रहती है या आपको खट्टी डकारें आती हैं, तो ये सब चीज़ें इंडाइजेशन से जुड़ी होती हैं। इसका मतलब है आपका डाइजेशन ठीक नहीं है, आपका हाजमा ठीक नहीं है। तो सबसे पहले आपको अपना पेट का हाजमा ठीक करना पड़ेगा जिससे कि आपको आपका खाया हुआ सारा भोजन लग सके। अगर खाना आपकी बॉडी में ठीक से पचेगा नहीं तो उसका रस आपकी बॉडी में अच्छे से नहीं जाएगा, यानी कि खाना खाने के बाद हमारी बॉडी में बहुत तरह के रस निकलते हैं जो हमारी बॉडी को अलग-अलग ऑर्गन्स में न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवाते हैं। तो अगर आपका खाना ठीक से नहीं डाइजेस्ट होगा तो इस तो ये रस आपकी बॉडी में नहीं जाएंगे, जिससे कि आपकी बॉडी आपके खाने को अच्छे से यूटिलाइज़ नहीं कर पाएगी। इसको कि हम साइंटिफिक लैंग्वेज में वीक मेटाबॉलिज्म कहते हैं। तो अगर आपका मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं होगा, वीक होगा, तो आपकी बॉडी में खाना नहीं लगेगा और आप underweight रहेंगे। फ्रेंड्स, तीसरा कारण होता है आपको किसी तरह का साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, यानी कि अगर आपको किसी तरह का टेंशन है, तनाव है, स्ट्रेस है, चिंता है और आपको नींद नहीं आती, पूरी पूरी रात जागते हुए गुजार देते हैं, कुछ किसी भी एक चीज़ को सोचते हैं, बहुत ज़्यादा उसको डीपली सोचते हैं, तो इस तरह की चीज़ें भी देखी गई हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा टेंशन लेते हैं तो भी आप underweight रह जाते हैं, आपको भूख नहीं लगती है, आपको नींद नहीं आती है। मतलब इस तरह की जो चीज़ें होती हैं, आपका जो नॉर्मल एक बॉडी का प्रोसेस है, ठीक से खाना खाना, उसके बाद ठीक से नींद लेना, तो ये सब चीज़ें डिस्टर्ब हो जाती हैं, जिसकी वजह से आप underweight होते जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसे लोगों का वज़न बहुत तेज़ी से कम हो जाता है। तो सबसे पहले ऐसे लोगों को अपने डिप्रेशन का या फिर साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम उनको जो भी है उसका ट्रीटमेंट भी साथ में लेना चाहिए। ऐसे लोगों को मैं एक बहुत ज़रूरी टिप्स देना चाहती हूँ। जो भी लोग टेंशन से, तनाव से ग्रसित हैं, उन सभी को डेली 15 से 20 मिनट तक मेडिटेशन करना चाहिए। आपको आंखें बंद करके डीप ब्रीथ करनी चाहिए, अपनी बॉडी को बिल्कुल लाइट छोड़ देना चाहिए, जिससे कि आपका तनाव, आपका स्ट्रेस आपकी बॉडी से निकल जाए और आपको पॉजिटिव एनर्जी फील हो। फ्रेंड्स, underweight होने का चौथा कारण है मेडिसिनल साइड इफ़ेक्ट। अगर आप किसी भी लंबी बीमारी की वजह से बहुत टाइम तक मेडिसिन खाते रहे हैं, स्पेशली एलोपैथिक मेडिसिन अगर आपने बहुत टाइम तक ली है तो आपका डाइजेशन वीक हो जाता है, आपको भूख नहीं लगती है, आपको और भी अदर प्रॉब्लम्स बॉडी में स्टार्ट हो जाती हैं। फ्रेंड्स, इसका पांचवा कारण होता है जेनेटिक। तो अगर आपकी फैमिली में आपके माता पिता में से कोई भी underweight है या फिर आपकी फैमिली में underweight कोई रहा है तो भी आपको ये जीन्स में ट्रांसफ़र हो जाती है, आगे की जनरेशन में ट्रांसफ़र हो जाती है, जिससे कि आप underweight हो जाते हैं। फ्रेंड्स, इसका अगला कारण है ट्यूबरकुलोसिस। अगर आपको टीबी रह चुका है तो आप मोस्टली देखा गया है टीबी वाले पेशेंट्स हमेशा दुबले पतले रहते हैं, उनका वेट हमेशा लीन थीन रहता है। तो इस तरह के पेशेंट में भी underweight देखने को मिला है। फ्रेंड्स, अगला रीज़न है हाइपरथायराइडिज्म, यानी कि अगर किसी पेशेंट को थायराइड का प्रॉब्लम है तो भी वो underweight हो सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन्स की। फ्रेंड्स, ये मेडिसिन्स पूरी तरह से सेफ़ हैं, सुरक्षित हैं और इसको कोई भी ले सकता है, बच्चे से लेके बूढ़े तक, और अडल्ट्स भी इसको आराम से ले सकते हैं। तो ये कुछ ऐसी मेडिसिन्स हैं जिससे आपका दुबलापन ख़त्म हो जाएगा। तो अगर आपके सिम्टम्स, आपके लक्षण इन मेडिसिन से मैच करते हैं जो मैं अभी बताने वाली हूँ, तो आप डेफिनेटली मेडिसिन ले सकते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहली मेडिसिन है आयोडम। अगर आपको भूख बहुत अच्छी लगती है और और आप बहुत अच्छा खाना भी खाते हैं, बहुत सारा खाना खाते हैं, लेकिन फिर भी आपकी बॉडी में लगता नहीं है, तो आपको आयोडम ज़रूर लेनी चाहिए। और इसी के साथ साथ अगर आपकी बॉडी बिल्कुल दुबली पतली है, बिल्कुल देखने में ऐसा लगता है कि हड्डियों का ढांचा है, आपको आयोडम ज़रूर लेनी चाहिए। आयोडम आपको कैसे लेनी है? सबसे पहले आपको आयोडम थर्टी पोटेंसी में लेकर आनी है और आपको इसको डेली नाइट में लेना है। आपको डेली आपको इसको रात को लेना है, डेली दो बूंदें डायरेक्ट जीभ पर आपको लेनी है। और जिनको हाइपरथायराइडिज्म का प्रॉब्लम है वो भी ये मेडिसिन ज़रूर ले सकते हैं। बहुत अच्छी मेडिसिन है और आपको बहुत अच्छा इससे रिजल्ट मिलेगा। कम से कम ये मेडिसिन आपको तीन से छः महीने तक कम से कम लेनी है और आगे इसको बढ़ा भी सकते हैं। फ्रेंड्स, दूसरी मेडिसिन है, ये एक टॉनिक है जिसका नाम है alpha alpha tonic with ginseng. Friends, ये एक बहुत ही अच्छा टॉनिक है भूख को बढ़ाने के लिए। ये एक एपेटाइज़र है जो आपकी भूख को एनहेंस करेगा। जिसको भी भूख नहीं लगती है, हमेशा कमज़ोरी फील होती है, हमेशा थकान लगता है, ऐसा लगता है कि लेटे रहें हमेशा, तो उनको ये टॉनिक ज़रूर लेना चाहिए। इस टॉनिक में बहुत सारी मेडिसिन्स मिली हुई है, बहुत सारी मेडिसिन्स का कॉम्बिनेशन है इस टॉनिक में। तो ये टॉनिक आपकी भूख बढ़ाने के साथ ही साथ आपका मेटाबॉलिज्म अच्छा करता है, जिससे आपका जो भी आप खाएंगे पिएंगे वो आपकी बॉडी में लगने लगेगा और आप underweight की प्रॉब्लम से छुटकारा पाएंगे। अब चलिए बात कर लेते हैं इसको आपको कैसे लेना है। तो इसको आपको दिन में तीन बार लेना है, सुबह, दोपहर, शाम। इसको आपको सुबह एक चम्मच लेनी है, दोपहर में एक चम्मच लेनी है और शाम को एक चम्मच लेनी है। इसको कम से कम आपको छः छः महीने तक आपको कंटिन्यू करना है। और फ्रेंड्स, इसकी जो बॉटल का प्राइस है ये आपको 80 से 100 तक के बीच का छोटी बॉटल पड़ेगी, तो आप इसको ले सकते हैं। बहुत ही आसानी से आपको किसी भी होम्योपैथिक स्टोर से मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट मेडिसिन है कार्डस मरियानस मदर टिंचर।
ये मदर टिंचर ऐसा मदर टिंचर है जो आपके लीवर पे एक्ट करता है। तो फ्रेंड्स, लीवर हमारी बॉडी का सबसे मेन ऑर्गन होता है, सबसे बड़ा ग्लैंड होता है। हमारे पेट का पूरा कार्य लीवर ही संभालता है। लीवर आपका जितना स्ट्रांग रहेगा, आपका पेट का सारे सिस्टम उतने ही अच्छे से काम करेंगे और आपका पाचन तंत्र भी अच्छे से काम करेगा। तो सबसे पहले हमें लीवर को देखना है। लीवर के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है, बहुत टॉप क्लास की मेडिसिन है, जिसको भी भूख नहीं लगती है, उल्टी जैसा लगता है, हमेशा पेट में भारीपन लगता है या खट्टा पानी आता है मुंह से, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन को ज़रूर लें। और इसको आपको कैसे लेना है, सबसे पहले आपको कार्डस मरियानस मदर टिंचर की फॉर्म में लेकर आना है और इसको आपको दिन में तीन से चार बार लेना है। एक चौथाई कप पानी में बीस से पच्चीस बूंदें डालकर तीन से छः महीने तक ये मेडिसिन आपको लेनी है। आपको इसके बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। नेक्स्ट मेडिसिन है अल्फा अल्फा माल्ट। फ्रेंड्स, ये भी एक तरह से टॉनिक का काम करता है और स्पेशली ये बच्चों के लिए बनाया गया है, लेकिन इसको बड़े भी ले सकते हैं और ये चॉकलेट फ्लेवर में आता है तो बच्चे इसको बहुत आराम से खा सकते हैं। तो ये मोस्टली underweight लोगों के लिए बनाया गया है और जिसमें भूख बढ़ाने के साथ ही साथ बहुत अच्छी मेडिसिन मिली हुई हैं, आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छा काम करती है। तो चलिए जान लेते हैं इसको कैसे लेना है। ये माल्ट आपको ब्रेकफास्ट से पहले और ब्रेकफास्ट के बाद लेना है। और इसको कैसे लेना है, इसको आपको दूध में लेना है। एक चम्मच दूध में आपको इसको घोल लेना है और इसको पी जाना है। फ्रेंड्स, इसके अलावा डाइट में भी आपको कुछ चेंजेस करने होंगे, जैसे कि तो सबसे पहले ब्रेकफास्ट से स्टार्ट करते हैं। तो अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आपको सबसे पहले तो आपको ब्रेकफास्ट में क्या लेना चाहिए, आपको दो एग का ऑमलेट लेना चाहिए और इसी के साथ आपको दूध लेना चाहिए। तो आपको डेली ये ब्रेकफास्ट लेना है। तो इससे क्या होगा, आपका वेट गेन होगा, आपकी बॉडी में फैट इंक्रीज़ होगा, जिससे आपकी बॉडी प्रॉपर शेप में आएगी। वेजिटेरियन है तो आपको मोस्टली आपको आलू का परांठा खाना चाहिए जिस पे बटर हो और इसी के साथ साथ आपको दूध पीना चाहिए। और दूसरा ऑप्शन ये है कि अगर आप परांठा डेली नहीं खा पाएंगे तो डेली आप परांठा ना खा के कभी-कभी आप रोटी या सब्जी भी ले सकते हैं और इसी के साथ आपको दूध ज़रूर लेना है। इस तरह का अगर आप हैवी ब्रेकफास्ट लेते हैं अपनी डाइट में तो आप डेफिनेटली underweight की प्रॉब्लम से जल्दी से जल्दी छुटकारा पा जाएंगे। ब्रेकफास्ट के बाद आपको कोई भी एक सीजनल फ्रूट लेना है। तो अब बात कर लेते हैं लंच के लिए। तो लंच में आपको डेली दो से तीन रोटियां लेनी हैं और कोई भी हरी सब्जी लेनी है, इसके साथ दाल लेनी है और चावल आपको ज़रूर खाना है और इसी के साथ साथ आपको सैलड भी खाना है। फिर आप एक फ्रूट रिपीट कर सकते हैं। और इसके बाद चलते हैं डिनर पे। डिनर के लिए आपको दो रोटियां, सब्जी, दाल, चावल और सैलड, इतना आप खाना खाइए। जब आप इतना कंज्यूम करेंगे तो आपकी बॉडी में ये लगेगा और साथ ही साथ मेडिसिन्स, बिल्कुल मेडिसिन्स भी आपको ज़रूर लेनी है। तो जब आप ये चीज़ें फॉलो करेंगे तीन से छः महीने तक तो आपको डेफिनेटली इसका रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। ये भी पेशेंट टू पेशेंट डिपेंड करता है, किसी में इसका रिज़ल्ट जल्दी मिल जाएगा और किसी में थोड़ा सा हो सकता है लेट मिले, बट रिज़ल्ट आपको ज़रूर मिलेगा। तो पेशेंस रखिए, सारी मेडिसिन लीजिए।
और ये डाइट ज़रूर आपको फॉलो करनी है, वरना सिर्फ मेडिसिन से उतना असर आपको अच्छा नहीं मिलेगा। आपको डाइट में भी पूरा अच्छे से चेंज करना है। जो भी मैंने आपको डाइट बताई है ये आपको ज़रूर लेनी है। सो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपनी फैमिली, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स के साथ शेयर करें जिसको भी दुबलेपन से प्रॉब्लम है, दुबलेपन की समस्या है, जो भी लोग दुबलेपन की समस्या से परेशान हैं और बहुत सारी चीज़ें करके देख ली हैं तो उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा। हो सकता है उनकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन इस वीडियो में उनको मिल जाए। तो आगे भी इसी तरह के हेल्दी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए मेरे साथ बने रहें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि आपको आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन समय से मिल सकें। मैं आपको मिलती हूँ एक और बहुत अच्छे वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay happy, stay safe. Thank you so much for watching my video. Bye.